बच्चों, जब हम किसी देश के लोगों को आय वर्ग के हिसाब से उनका वर्गीकरण करते हैं तो हम ये कहते हैं कि कोई व्यक्ति निम्न वर्गीय है, कोई मध्यम वर्गीय है और कोई उच्च वर्गीय। इन निम्न, मध्यम और उच्च वर्गीय लोगों को भी हम कई अलग-अलग श्रेणियों में बांट देते हैं। लेकिन कभी आपने सुना होगा कि हम कहते हैं कि कुछ व्यक्ति गरीबी रेखा से नीचे हैं या हम कहते हैं वे गरीब हैं। तो कैसे हम इस बात को परिभाषित करते हैं, कैसे हम इनका मूल्यांकन करते हैं कि वे लोग गरीब हैं या गरीबी रेखा से नीचे हैं। भारत में जब हम गरीबी रेखा की बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि बहुत सी मूलभूत आवश्यकताएँ हैं जिनके बारे में हमने अर्थशास्त्र में पहले भी पढ़ा है, जैसे कि रोटी, कपड़ा और मकान। ये कुछ ऐसी आवश्यकताएँ हैं जो किसी व्यक्ति के जीवन जीने के लिए कम से कम इनकी पूर्ति होना बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन देश का एक आय वर्ग ऐसा भी है जिनकी आय इतनी न्यूनतम है कि वो इन आवश्यक या अनिवार्य आवश्यकताओं की पूर्ति भी नहीं कर पाता। ऐसी दशा में कुछ मापदंडों का निर्धारण कर दिया जाता है और उसके आधार पर यह कहा जाता है कि जो भी व्यक्ति इस मापदंड के अंतर्गत आते हैं वे गरीब या गरीबी रेखा के नीचे कहलाएँगे। आगे हम देखेंगे कि वे कौन-कौन से मापदंड हैं और किस प्रकार निर्धारित किए गए हैं जिनके आधार पर हम कह सकते हैं कि अमुक व्यक्ति गरीबी रेखा के नीचे आता है। यहाँ पर हम गरीब या गरीबी रेखा के अर्थ को अच्छे से समझने के लिए कुछ परिभाषाओं का अध्ययन करते हैं। आइए देखते हैं।
गिलिन एवं गिलिन के अनुसार गरीबी का आशय उस अवस्था से है जिसमें व्यक्ति अपर्याप्त आय या अविवेकपूर्ण व्यय के कारण अपना एवं परिवार के सदस्यों का जीवन स्तर ऊँचा उठाने में असमर्थ होता है, जिससे कि उसकी तथा उसके परिवार के सदस्यों की शारीरिक एवं मानसिक क्षमता बरकरार रहे। गोडार्ड के अनुसार गरीबी उन वस्तुओं का अभाव या अपर्याप्त पूर्ति है जो कि एक व्यक्ति तथा उसके आश्रितों को स्वस्थ एवं बलवान बनाए रखने के लिए आवश्यक है। रॉबर्ट मैकनमारा के अनुसार असीम गरीबी जीवन की एक ऐसी अवस्था है जो अपर्याप्त भोजन, अशिक्षा, बीमारी, ऊँची शैशव मृत्यु दर और औसत आयु कम होना आदि द्वारा वर्णित की जाती है।
तो आपने देखा कि इन परिभाषाओं के आधार पर हम ये आसानी से कह सकते हैं कि ये भी आय वर्ग के हिसाब से किया गया एक प्रकार का वर्गीकरण है, जो व्यक्तियों के एक समूह को उनके न्यूनतम आय के आधार पर अलग-अलग भागों में बांटता है। यहाँ हम देखते हैं कि जब हम गरीबी रेखा शब्द का प्रयोग करते हैं तो यहाँ पे दो तरह की गरीबी निकल कर आती है। एक जिसे हम कहते हैं सापेक्ष गरीबी और दूसरी जिसे हम कह सकते हैं निरपेक्ष गरीबी। जब हम सापेक्ष गरीबी के बारे में बात करते हैं तो इसमें हम उन सभी गरीबी के जो मायने होते हैं उनको शामिल करते हैं। जब हम किसी एक देश की जो गरीबी है या उसका आय का जो स्तर है उसको विभिन्न अन्य कई देशों से जब हम उसकी तुलना करने लगते हैं और उसके आधार पर हम कहते हैं कि तुलनात्मक अध्ययन से ये स्पष्ट होता है कि ये देश गरीब है या दूसरा उससे अमीर है। और अधिक अच्छे स्पष्ट रूप से समझने के लिए हम यहाँ पर देखेंगे कि यूएनओ ने इसके लिए कुछ मापदंड निर्धारित किए हैं, जिसके आधार पर हम कह सकते हैं कि अमुक व्यक्ति या व्यक्तियों का यह समूह या फिर कोई देश गरीबी रेखा के नीचे है। आइए देखते हैं यूएनओ के द्वारा निर्धारित मापदंड कौन-कौन से हैं।
सापेक्ष गरीबी के संबंध में यूएनओ के एक प्रतिवेदन के अनुसार उन देशों को निर्धन माना जाएगा जिनकी प्रति व्यक्ति कुल आय 300 डॉलर अर्थात 3500 रुपए प्रति वर्ष से कम है। उन देशों को अत्यधिक निर्धन माना जाएगा जिनकी प्रति व्यक्ति आय 100 डॉलर अर्थात 1200 रुपए से कम है। भारत की प्रति व्यक्ति आय 300 डॉलर अर्थात 3500 रुपए के लगभग है।
तो आपने देखा कि यूएनओ ने किस प्रकार सापेक्ष गरीबी के अपने अलग मापदंड निर्धारित किए हैं और इन मापदंडों के आधार पर हम गरीबी को परिभाषित कर सकते हैं। दूसरा, अगर हम निरपेक्ष गरीबी की बात करें तो यहाँ पर निरपेक्ष गरीबी को हम दो अलग-अलग भागों में बांटकर इसका अध्ययन कर सकते हैं। पहला, हम यहाँ पे देखते हैं कैलोरी मापदंड के आधार पर गरीबी का स्तर क्या है और दूसरा हम यहाँ पर देखते हैं कि न्यूनतम उपभोग मापदंड के आधार पर गरीबी का स्तर क्या होगा। तो कैलोरी मापदंड यानी न्यूनतम कैलोरी कितनी होनी चाहिए, और ये जो न्यूनतम कैलोरी है इसमें भी दो वर्ग बन जाते हैं कि ग्रामीण क्षेत्रों में कितनी होनी चाहिए और शहरी क्षेत्रों में कितनी होनी चाहिए। और दूसरी जो हम बात करते हैं न्यूनतम उपभोग मापदंड की, इनके बारे में भी हम गरीबी का स्तर निर्धारित करने के लिए भारतीय योजना आयोग ने इनके लिए कुछ मापदंड निर्धारित किए हैं। उन मापदंडों के आधार पर इनकी आय का आकलन करके हम कह सकते हैं कि कौन सा एक वर्ग, एक समूह जो है या देश के कौन से लोग हैं जिनको हम गरीब हैं या गरीबी रेखा के नीचे हैं, इस तरह से निर्धारित कर सकते हैं या वर्गीकृत कर सकते हैं। आइए देखते हैं भारतीय योजना आयोग द्वारा निर्धारित कुछ मापदंड।
योजना आयोग द्वारा गरीबी रेखा से तात्पर्य उस प्रति व्यक्ति प्रति मास से है, जिसके द्वारा ग्रामीण क्षेत्र में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 2400 कैलोरी तथा शहरी क्षेत्र के लिए 2100 कैलोरी प्राप्त की जा सकती है। कैलोरी भोजन से प्राप्त होने वाली ऊर्जा की माप है। यह माना गया है कि सन उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में कैलोरी की उपयुक्त मात्राओं को ग्रामीण क्षेत्रों में दो सौ उनतीस रुपये प्रति व्यक्ति प्रति मास उपभोग व्यय को तथा शहरी क्षेत्रों में दो सौ चौंसठ रुपये प्रति व्यक्ति प्रति मास उपभोग व्यय को गरीबी रेखा माना जाएगा।
तो आपने देखा कि किस प्रकार सापेक्ष और निरपेक्ष गरीबी को यूएनओ के मापदंड और भारतीय योजना आयोग के द्वारा निर्धारित मापदंड के आधार पर अलग-अलग प्रकार से परिभाषित और वर्गीकृत किया गया है। अब आइए देखते हैं कि वास्तव में गरीबी के प्रकार क्या हैं। गरीबी को हम यहाँ पर दो भागों में बांटते हैं, एक शहरी गरीबी और दूसरा ग्रामीण गरीबी। शहरी गरीबी के अंतर्गत शहर में रहने वाले सभी व्यक्तियों के ऊपर किया गया अध्ययन आता है। हम देखते हैं कि वास्तव में या तो जो लोग प्रारंभ से ही शहर में रह रहे हैं या उनके पूर्वज शुरू से शहर में रहे हैं, वे सभी लोग शहर में निवास करते हैं। और दूसरी बात, एक वर्ग ऐसा भी होता है जो गांव की तरफ से शहर में रोजगार के लिए पलायन करता है। ऐसी स्थिति में वो व्यक्ति जो गांव की ओर से शहर आया है रोजगार की तलाश में, और हालांकि उसको रोजगार मिल जाता है, लेकिन फिर भी इतनी आय नहीं मिल पाती कि वो अपना, अपनी जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं उनकी पूर्ति कर सके, तो वो भी शहर का ही बेरोजगार या शहर का ही गरीब माना जाता है। तो कुल मिलाकर जब हम शहरी गरीबी की बात करते हैं तो शहरी क्षेत्रों में रहने वाले उन सभी व्यक्तियों की आय का अध्ययन करते हैं और ये देखते हैं कि क्या वे अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति कर पा रहे हैं, जो उनके जीवन जीने के लिए आवश्यक आवश्यकताएं हैं, जैसे रोटी, कपड़ा और मकान, जिन्हें हम अर्थशास्त्र में कहते हैं कि अति अनिवार्य आवश्यकताएं हैं या मूलभूत आवश्यकताएं हैं, तो क्या वो इनकी पूर्ति कर पा रहे हैं। अगर उनकी आय इतनी कम है कि वो अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति भी नहीं कर पाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में हम उनको शहरी गरीबी या गरीबी रेखा से नीचे शहर में रहने वाले लोगों के अंतर्गत उनकी कैलकुलेशन, उनका मूल्यांकन हम करते हैं। अब यहाँ पर अगर हम इनका विश्लेषण करें शहरी गरीबी का, तो बहुत सारे कारण हो सकते हैं। एक तो शहर में जनसंख्या का घनत्व पहले ही बहुत ज़्यादा है और उसके बाद जो गांव के लोग हैं वो आजीविका की तलाश में क्योंकि शहर में आते हैं, श्रमिकों की कई बार ऐसा होता है कि श्रमिकों की पूर्ति जो होती है वो अधिक हो जाती है और मांग जो होती है वो कम हो जाती है। ऐसी दशा में श्रमिकों को जीवन यापन करने के लिए कई बार बहुत न्यूनतम वेतन पर या बहुत न्यूनतम मजदूरी पर मजबूर होकर काम करना पड़ता है। अब ये मजदूरी की दर इतनी कम होती है कि वो अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति भी नहीं कर पाते हैं। तो कई ऐसे कारण हैं जिनके बारे में हम आगे देखेंगे जिसके कारण ये एक जो वर्ग होता है वो शहरी गरीबी के अंतर्गत आ जाता है। ठीक इसी तरह अगर हम ग्रामीण गरीबी की बात करें तो हम देखते हैं कि लगभग तिहत्तर से चौहत्तर परसेंट जो जनसंख्या है वो गाँवों में निवास करती है और उनकी आय का जो मुख्य साधन होता है वो कृषि करना होता है। हालाँकि गाँव में वो छोटी-मोटी गुमटियाँ और अगर गाँव के अंतर्गत कुछ छोटे-मोटे कुटीर उद्योग या लघु उद्योग हैं तो उससे भी उनको रोजगार प्राप्त होता है, लेकिन फिर भी एक वर्ग ऐसा रह जाता है जो अपनी इस आय से मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाता है। दूसरी ओर अगर हम देखें कि कोई कृषक है और उसका मुख्य जो कार्य है, आजीविका का जो मुख्य स्रोत है वो कृषि करना है, तो कृषि के अंतर्गत भी हम देखते हैं कि बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिसके कारण कृषि के लिए जो एक्सपेक्टेशन होती है, जो अपेक्षा की जाती है कि जितना उत्पाद मिलेगा उत-, उतना उत्पाद उसको नहीं मिल पाता है। कई बार जैसे हमने देखा है अर्थ-, अर्थशास्त्र में हमने पढ़ा भी आगे कि भारतीय कृषि जो है वो मानसून का जुआ है, मानसून सही समय पर नहीं आता है और यही कारण है कि जो, अ, अपेक्षा की जाती है कृषि से जो, अ, लाभ प्राप्त होने की वो प्राप्त नहीं हो पाती है। और साथ ही साथ बीजों के लिए, खाद के लिए इतने अधिक, अ, ऋण लिए जाते हैं कृषकों के द्वारा कि जब अच्छी खेती नहीं हो पाती तो उन ऋणों को चुका पाना मुश्किल हो जाता है। कहीं ना कहीं कृषि के उत्पादन में एक किसान जितनी लागत लगाता है उसको निकाल पाना भी मुश्किल हो जाता है। तो कई ऐसे कारण बनते हैं जिनके कारण गांव में भी, अ, जो कृषक होते हैं जिनकी आजीविका का मुख्य स्रोत कृषि करना होता है वो भी गरीबी रेखा के नीचे मान लिए जाते हैं। अब वास्तव में अगर हम देखें कि गरीबी रेखा की अवधारणा क्या है, किन अवधारणाओं के आधार पर हम कह सकते हैं कि इन्हें गरीबी रेखा के अंतर्गत या गरीबी रेखा के नीचे या ऊपर मान लिया जाए, तो अगर हम गरीबी रेखा की अवधारणा को बहुत अच्छे से समझना चाहें तो कुछ बिंदुओं को हमको यहाँ पर देखना पड़ेगा। जैसे हम यहाँ पे देखते हैं कि, आ, वास्तव में गरीबी रेखा की अवधारणा सबसे पहले उस रेखा को प्रदर्शित करती है जहाँ पर जो, अ, व्यक्ति है, जो लोग हैं, उनकी जो क्रय शक्ति होती है वो घटती जाती है या कम हो जाती है, यानी कि उनके पास जितनी आय होती है वो उनकी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए पर्याप्त नहीं होती है। तो जिन लोगों की आय उनकी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए पर्याप्त नहीं होती, हम ये मान सकते हैं कि उनकी क्रय शक्ति कम है या घटी हुई है और वो गरीबी रेखा के नीचे आएंगे। दूसरा हम एक आधार ये मान सकते हैं कि न्यूनतम आवश्यकताओं को, जैसे हमने कहा कि मूलभूत आवश्यकता, उसी को हम कह सकते हैं कि वो अपनी न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति भी नहीं कर सकते, इसलिए हम कह सकते हैं कि वो गरीबी रेखा से नीचे माने जाएंगे।
तीसरी एक धारणा ये कहती है कि क्रय शक्ति जो होती है वो प्रति व्यक्ति औसत मासिक व्यय के रूप में व्यय की जा सकती है। यानी कि ओवरऑल जो जनसंख्या है उसको अगर हम क्रय शक्ति के हिसाब से किसी एक व्यक्ति की क्रय शक्ति का अगर हम कैलकुलेशन करते हैं तो प्रति व्यक्ति के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि कौन सा व्यक्ति गरीबी रेखा के नीचे आता है और कौन सा व्यक्ति गरीबी रेखा के ऊपर माना जाएगा। साथ ही एक बिंदु यहाँ पे ये भी है कि गरीबी रेखा में को हम एक ऐसी रेखा के बारे में जान सकते हैं जो पूरे देश की जनसंख्या को एक रेखा के द्वारा दो भागों में बांट देती है, जिसमें हम कुछ लोगों को बोलते हैं कि वो गरीबी रेखा से ऊपर है और कुछ लोगों को हम बोलते हैं कि गरीबी रेखा से नीचे है। तो कहने का मतलब ये एक विभाजन रेखा है जो देश की कुल जनसंख्या को उनकी आय के आधार पर, उनकी आजीविका के आधार पर दो भागों में वर्गीकृत कर देती है। गरीबी रेखा के संबंध में ये सारी अवधारणाएँ तो हैं ही, लेकिन साथ ही अगर वर्तमान में देखें तो गरीबी रेखा की अवधारणा को निर्धारित करने के लिए यहाँ पर हम देखते हैं कि भारतीय योजना आयोग का जो एक कार्यदल है उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में एनएसएस के आधार पर, यानी कि नेशनल सैंपल सर्वे के आधार पर उन्होंने गरीबी रेखा के निर्धारण के लिए कई प्रकार के मापदंड निर्धारित किए और उनके आधार पर ये पता लगाया जा सकेगा कि किस आय वर्ग को गरीबी रेखा के ऊपर और किस आय वर्ग को गरीबी रेखा के नीचे माना जाए। यहाँ हम देखते हैं कि जब भारत में हम गरीबी का अनुमान लगाते हैं तो बहुत सारे अर्थशास्त्री, बहुत सारे विद्वान जो हैं वो अपने अपने अलग-अलग विचार गरीबी रेखा के संबंध में अभिव्यक्त करते हैं। लेकिन फिर भी जो हमने देखा कि सरकार ने जो वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में जो अनुमान लगाया उसके आधार पर जो गरीबी थी वो 54.9% व्यक्ति जो थे वो गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन कर रहे थे। लेकिन बाद में जब 1999 से 2000 में इसका फिर से मूल्यांकन किया गया तो एक ये पाया गया कि 26.1 प्रतिशत ही जो जनसंख्या है वो गरीबी रेखा के नीचे निवास कर रही है। अब अगर इनको हम ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में अलग-अलग बांट दें तो हम यहाँ पे एक चीज़ ये भी देखते हैं कि ग्रामीण क्षेत्र में गरीबी इनका 27 प्रतिशत और शहरी क्षेत्रों में 23.6 प्रतिशत ही रह जाती है। आइए एक तालिका के आधार पर इन मूल्यांकन को और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
भारत में गरीबी के अनुमान के लिए गरीबी रेखा से नीचे जनसंख्या के प्रतिशत के आधार पर तालिका। वर्ष 1973-74 में भारत में गरीबी का प्रतिशत चौवन दशमलव नौ प्रतिशत था, जिसमें ग्रामीण गरीबी छप्पन दशमलव चार प्रतिशत एवं शहरी गरीबी उनचास प्रतिशत है। वर्ष 1977-78 में भारत में गरीबी का कुल प्रतिशत इक्यावन दशमलव तीन था, जिसमें ग्रामीण निर्धनता तिरपन दशमलव एक प्रतिशत और शहरी निर्धनता पैंतालीस दशमलव दो प्रतिशत थी। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी चौरासी में भारत में कुल गरीबी का प्रतिशत चौवालीस दशमलव पाँच प्रतिशत था, जिसमें ग्रामीण गरीबी पैंतालीस दशमलव सात प्रतिशत और शहरी गरीबी चालीस दशमलव आठ प्रतिशत थी। वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी में भारत में गरीबी का प्रतिशत अड़तीस दशमलव नौ था, जिसमें ग्रामीण गरीबी उनचालीस दशमलव एक प्रतिशत और शहरी गरीबी अड़तीस दशमलव दो प्रतिशत थी। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में भारत में गरीबी का प्रतिशत 36 था, जिसमें ग्रामीण गरीबी 37.3, शहरी जनसंख्या का प्रतिशत 32.4। वर्ष 1999-2000 में भारत में कुल प्रतिशत 27.1, ग्रामीण में 23.6 और शहरी में 26.1। वर्ष 2006-7 में भारत में गरीबी का प्रतिशत 19.3 था, जिसमें ग्रामीण गरीबी 21.1 प्रतिशत और शहरी गरीबी 15.1 प्रतिशत थी। वर्ष 2011-12 में भारत में गरीबी का प्रतिशत 21.9 था, जिसमें ग्रामीण गरीबी 25.7 प्रतिशत और शहरी गरीबी 13.7 प्रतिशत थी।
अब आइए उन कारणों पर एक नज़र डालें जिनके कारण निर्धनता या गरीबी रेखा या गरीबी की बात हम करते हैं। क्या दशाएँ हैं जिनके कारण गरीबी की स्थिति देश में उत्पन्न होती है? सबसे पहला जो कारण है वो है जनसंख्या वृद्धि। ये एक सामान्य सा पॉइंट है, सामान्य सा बिंदु है जिस पर हमेशा चर्चा होते रहती है कि जनसंख्या इतनी स्पीड में बढ़ रही है, जनसंख्या वृद्धि का अनुपात देश में इतना अधिक है कि केवल गरीबी ही नहीं, इसी तरह की बहुत सी समस्याएँ जैसे अशिक्षा, बेरोजगारी, इस तरह की समस्याएँ भी का भी एक मुख्य कारण जनसंख्या वृद्धि है। जनसंख्या वृद्धि जिस अनुपात में होती है, वास्तव में उस अनुपात में वस्तुओं का उत्पादन या सेवाओं का उत्पादन नहीं हो पाता है।
यही कारण है कि कई बार इन वस्तुओं की पूर्ति कम हो जाती है और मांग बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अब ये मांग और पूर्ति की जो कंडीशंस हैं वो एक ऐसी कंडीशंस है जो कीमत या मूल्यों का निर्धारण करती हैं। यानी कि जब वस्तु की पूर्ति कम और मांग ज़्यादा हो जाती है तो ज़ाहिर सी बात है फिर उस वस्तु की कीमत बढ़ने लगती है। और ओवरऑल जब सारी वस्तुओं की मांग बढ़ी हुई है और पूर्ति कम है तो पूरे देश में वस्तुओं की मांग में वृद्धि होती रहती है, जिसे हम कहते हैं कि महँगाई बढ़ रही है। वास्तव में जब हम इनका आकलन करते हैं तो हम ये देखते हैं कि पूर्ति कम हो रही है और कहीं ना कहीं इसका एक बहुत बड़ा कारण जो है वो जनसंख्या वृद्धि होता है। और यहाँ पर एक ऐसी दशा का निर्माण होता है जब एक व्यक्ति अपनी न्यूनतम मजदूरी पर अपनी आवश्यक आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाता है और ये मान लिया जाता है कि वो निर्धनता या गरीबी की दशा में जी रहा है। तो जनसंख्या वृद्धि भी निर्धनता का एक महत्वपूर्ण कारण है। दूसरे बिंदु पर हम नजर डालें तो हम देखते हैं कि संयुक्त परिवार प्रथा, हालाँकि संयुक्त परिवार प्रथा को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, बहुत श्रेष्ठ माना जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं जब एक ही घर में आठ से दस सदस्य होते हैं तो उनमें से कुछ सदस्य ऐसे होते हैं जो किन्हीं अन्य सदस्यों पर आश्रित हो जाते हैं, यानी कि वो कोई भी काम नहीं करते हैं। आपने अपने घर में, परिवार में या आसपास भी देखा होगा कि कई बार ऐसे होता है कि काम करने वाले आठ से दस सदस्यों में चार से छः सदस्य काम करते हैं और दो चार सदस्य ऐसे होते हैं जो काम नहीं करते हैं और वो अपने घर के अन्य सदस्यों पर निर्भर हो जाते हैं। या दूसरे शब्दों में कहा जाए तो कुछ सदस्य ऐसे होते हैं जिनका देश के आर्थिक विकास में किसी प्रकार का कोई आर्थिक योगदान नहीं रहता है। तो ये भी कहीं ना कहीं संयुक्त परिवार प्रथा भी एक कारण बनती है कि जो देश के जो लोग हैं वो निर्धनता के स्तर में आने लगते हैं। तीसरा जो एक महत्वपूर्ण कारण है वो है बेरोजगारी। अब कहीं ना कहीं जब हम राष्ट्रीय आय या प्रति व्यक्ति आय के अध्ययन की बात करते हैं या हम तुलना की बात करते हैं तो ज़रूर हम उसको रोजगार से जोड़कर देखते हैं। जहाँ पे जिन क्षेत्रों में रोजगार की संभावनाएँ बहुत अच्छी बनी हुई हैं वहाँ के लोगों की आय भी बहुत अच्छी रहती है। वो न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति के साथ-साथ अपनी आरामदायक और विलासिता की आवश्यकताओं को भी बहुत अच्छे से पूरा कर पाते हैं। लेकिन जिन क्षेत्रों में रोजगार के अवसर बिल्कुल नहीं है या बेरोजगारी हमेशा बनी रहती है, वहाँ के लोगों को अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करनी भी कठिन हो जाती है। तो बेरोजगारी की समस्या भी एक बहुत बड़ी समस्या है जिसको हम निर्धनता के कारण से जोड़कर देख सकते हैं। अगले बिंदु की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि प्राकृतिक संसाधनों का अपूर्ण दोहन होता है। हमने पहले भी जाना है कि भारत में कई क्षेत्रों में बहुत से प्रचुर मात्रा में जड़ी बूटियाँ, खनिज पदार्थ और साथ में मसाले और बहुत से संसाधन के इनके खदानें कच्चे माल के रूप में ये भरे पड़े हैं। लेकिन कहीं ना कहीं तकनीकों का अभाव, कुशल श्रमिकों का अभाव और ऐसे कई महत्वपूर्ण कारण हैं जिनके कारण इन संसाधनों का दोहन नहीं हो पाता है। अगर इन संसाधनों का उचित दोहन करने का प्रयास किया जाए तो बहुत बड़ा एक वर्ग होगा जिनको इनसे रोजगार मिल पाएगा और अगर उनको रोजगार मिल पाएगा तो निर्धनता की समस्या भी दूर हो पाएगी। अगले एक बिंदु के बारे में हम देखते हैं जिसके अंतर्गत हम देखते हैं कि यहाँ पर बीमारी एवं निम्न स्वास्थ्य स्तर भी स्तर भी जो है वो भी निर्धनता का एक बहुत महत्वपूर्ण कारण बन जाता है। लोगों के को स्वास्थ्य सुविधाएँ हालाँकि मुहैया कराई जाती हैं, लेकिन फिर भी स्वयं के स्वास्थ्य के प्रति उनका जागरूक ना होना और समय-समय पर किसी न किसी महामारी का आ जाना एक बहुत महत्वपूर्ण समस्या बन जाती है, जो लोगों को उनका जो कार्य वो कंटिन्यू कर रहे होते हैं उसमें एक बाधा उत्पन्न करती है और यहीं से फिर निर्धनता का जन्म होता है। जैसे आपने देखा कि कोरोना काल में भी बहुत से लोगों की नौकरियाँ चली गई या जिनके छोटे-मोटे धंधे थे उनको एक बहुत उनके ऊपर नकारात्मक प्रभाव पड़ा। तो समय-समय पर इस प्रकार की आने वाली महामारियाँ या लोगों को होने वाली बीमारियाँ कहीं ना कहीं उनको निर्धनता की ओर खींच कर ले जाती हैं। साथ ही हम एक बिंदु ये भी देखते हैं कि यहाँ पर अगर साक्षरता से निर्धनता को जोड़ा जाए तो दोनों में काफ़ी महत्वपूर्ण संबंध होता है। साक्षरता जो है वो रोजगार को जन्म देती है और रोजगार के द्वारा एक व्यक्ति अपनी आय का स्तर वहाँ तक ले जा सकता है जहाँ वो अपनी आवश्यक आवश्यकताओं के साथ-साथ आरामदायक और अनिवार्य आवश्यकताओं की पूर्ति भी कर सकता है। लेकिन जहाँ पर निरक्षरता की बात आती है वहाँ पर वो व्यक्ति अकुशल होता है, उसके अंदर उतना ज्ञान नहीं होता है कि वो सभी प्रकार के कार्य वो कर सके। तो निरक्षरता भी निर्धनता का एक महत्वपूर्ण कारण है। साथ ही हम यहाँ पर देखते हैं कि कृषि की जो पिछड़ी हुई अवस्था है, जब अगर हम बात करते हैं कि भारत की तिहत्तर से चौहत्तर प्रतिशत जो आबादी है वो गांवों में निवास करती है और उनका जो मुख्य आय का साधन है वो है कृषि करना। अब ऐसी दशा में कृषि का पिछड़ा हुआ होना कहीं ना कहीं एक बहुत महत्वपूर्ण कारण है जो कि लोगों को निर्धनता की ओर ले जाता है। पिछड़ी हुई कृषि में हम ये कह सकते हैं कि उन्नत बीज या उन्नत खाद के प्रयोग ना करना या उसके बारे में उचित जानकारी ना होना, उन्नत किस्म की मशीनों का प्रयोग ना करना या हो सकता है कि उनकी उपलब्धता हासिल ना कर पाना लोगों के कारण, या तीसरी एक महत्वपूर्ण बात हम कर सकते हैं कि सिंचाई की पर्याप्त सुविधा ना हो पाना और सिंचाई के लिए पूरी तरीके से प्रकृति पर यानी मानसून पर निर्भर रहना, ये ऐसे बहुत से कारण आ, सामने आते हैं जिनके आधार पे हम कह सकते हैं कि कृषि की व्यवस्था जो है वो पिछड़ी हुई है और कहीं ना कहीं ये पिछड़ी हुई कृषि की अर्थव्यवस्था निर्धनता को जन्म देती है।
अगला बिंदु हम यहाँ पर देखते हैं कि निम्न पूंजी निर्माण की दशा हमेशा बनी रहती है। पूंजी निर्माण तो उसी समय संभव हो पाएगा जब देश के लोगों की आय इतनी होगी कि वो अपने अनिवार्य खर्चों को आरामदायक विलासितापूर्ण खर्च को करने के बाद भी पैसा बचा ले। तो ऐसी कंडीशन, ऐसी दशाएँ कहीं पे उत्पन्न होती हुई दिखाई नहीं देती हैं। जब लोगों को पर्याप्त आय स्तर मिल जाएगा तभी वो बचत कर पाएँगे और जब बचत कर पाएँगे तो पूंजी निर्माण की दिशा में वो बढ़ पाएँगे। जब तक बचत नहीं कर पाएँगे तब तक पूंजी निर्माण की बात कही नहीं जा सकती। तो पूंजी निर्माण का ना हो पाना भी कहीं ना कहीं निर्धनता को जन्म देता है। अब यहाँ पर एक और जो बिंदु हमको देखने को मिलता है वो है लोगों की कार्यकुशलता की कमी। हम श्रमिकों को दो भागों में बांट देते हैं, कुशल श्रमिक और अकुशल श्रमिक। दोनों की हम तुलना करें तो हम देखते हैं कि अकुशल श्रमिकों की जो संख्या होती है वो अक्सर कुशल श्रमिकों की संख्या से ज़्यादा होती है। जब वेतन का या मजदूरी का निर्धारण हम करते हैं तो भी हम यहाँ पर वर्गीकरण कर देते हैं। कुशल श्रमिकों को अधिक धनराशि देने का प्रावधान बन जाता है और अकुशल श्रमिकों को कम धनराशि देने का प्रावधान बन जाता है। ऐसी कंडीशन में जबकि ज़्यादा से ज़्यादा जनसंख्या अकुशल श्रमिक की श्रेणी में आती है तो जाहिर सी बात है कि उनकी आय का स्तर जो होता है वो नीचा होता है, निम्न होता है और ऐसी दशा में मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति कर पाना कठिन होता है। तो कहीं ना कहीं अकार्यकुशलता भी निर्धनता को जन्म देती है। साथ ही एक बिंदु हम ये देखते हैं कि युद्ध की जो स्थितियाँ बनी रहती हैं, जिसे हम अभी देख रहे हैं कि रसिया और यूक्रेन के बीच जो युद्ध हो रहा है, हालांकि वो सिर्फ दो देशों के बीच हो रहा है, लेकिन आर्थिक रूप से उनका प्रभाव कई देशों पर पड़ रहा है। तो देश में अगर शांति और सुरक्षा का वातावरण है तो व्यापार, व्यवसाय, उद्योग बहुत अच्छे से शांति से चलते रहते हैं, लोगों को रोजगार मिलता है और कहीं ना कहीं निर्धनता की समस्या हल होती जाती है। लेकिन जब युद्ध की, अशांति की स्थितियाँ बन जाती हैं तो उद्योग व्यापार पर भी उसका विपरीत प्रभाव पड़ता है, रोजगार पर भी विपरीत प्रभाव पड़ता है और कहीं ना कहीं यही ऐसी परिस्थितियाँ होती हैं जो निर्धनता को जन्म देती हैं। अब हमने देखा कि भारत में गरीबी के कारण क्या है, लेकिन इन कारणों को हम दूर भी कर सकते हैं, इन समस्याओं को हम हल भी कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि भारत में इस गरीबी की समस्या को दूर करने के लिए कौन-कौन से सुझाव दिए जा सकते हैं। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि विकास की दर में हमको वृद्धि करनी होगी। जब हम यहाँ पर विकास की दर की बात करते हैं तो हम आर्थिक विकास की बात करते हैं। आर्थिक विकास की बात उसी समय हम कह सकते हैं कि आर्थिक विकास की दर में वृद्धि हो पाएगी जब लोगों का जो रोजगार का स्तर है वो बढ़ेगा, शिक्षा का स्तर है जो वो बढ़ेगा, कार्य कुशलता का स्तर बढ़ेगा। तो ये सारी ऐसी दशाएं हो पाएंगी जबकि आर्थिक विकास को गति प्राप्त हो, हो पाएगी। और ये सारी ऐसी दशाएं हैं जब आर्थिक विकास को गति प्राप्त हो पाएगी तो अपने आप निर्धनता का जो स्तर है वो घटता जाएगा।
अगली बात जो हमने देखी कि साक्षरता दर में वृद्धि करनी होगी। हमने देखा कि निरक्षरता जो है वो कहीं ना कहीं निर्धनता का कारण बनती है। तो इस कारण को दूर करने के लिए लोगों को साक्षरता के प्रति जागरूक करना होगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को साक्षर बनाना होगा ताकि वो अपने हित के प्रति जागरूक हो पाए, अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक हो पाए। इसी तरह एक महत्वपूर्ण बिंदु जो आता है वो है पूंजी निर्माण, यानी कि लोगों को पूंजी निर्माण के लिए थोड़ा सा कहीं ना कहीं प्रेरित करना होगा कि वो अपनी आय के एक हिस्से को ज़रूर बचत के रूप में पूंजी निर्माण के लिए सुरक्षित रखें, क्योंकि पूंजी निर्माण एक महत्वपूर्ण कारण है जो देश से निर्धनता की समस्या को काफ़ी हद तक कम करने में सहायक होगा। इसी तरह हम देखते हैं कि श्रम विभाजन तकनीक के द्वारा अगर उद्योग व्यापार के अंतर्गत प्रयास किया जाए, यानी कि श्रमिकों को उनकी कार्यकुशलता और योग्यता के अनुसार अगर श्रम का कार्य का विभाजन किया जाए तो उनको प्राप्त होने वाली मजदूरी जो होगी वो उनके हित के अनुरूप होगी, यानी कि उनकी जो कार्यकुशलता है, उनके अंदर जो योग्यता है, उसके सही सही आकलन के अनुसार उनको वो मजदूरी मिल पाएगी। और जाहिर है कि अगर ऐसा होता है तो उनका आय का स्तर अच्छा होगा और कहीं ना कहीं निर्धनता की समस्या जो उनके आसपास बनी हुई है वो समाप्त हो पाएगी। इसी तरह हम एक अन्य बिंदु ये देखते हैं कि उनको उचित पारिश्रमिक दिया जाए। जैसे कि अभी हमने देखा कि कार्यकुशलता के आधार पर कार्य का विभाजन किया जाए तो श्रमिकों को पारिश्रमिक, उनकी जो योग्यता है, उनकी कार्यकुशलता है, उसके अनुसार उचित पारिश्रमिक उनको दिया जाना चाहिए। कई बार एक पूंजीपति वर्ग ऐसा होता है जो अपने लाभ की प्राप्ति के लिए श्रमिकों का शोषण करता है, यानी काम उनसे बहुत अधिक लिया जाता है, लेकिन उस अनुपात में उतनी मजदूरी उनको नहीं दी जाती है जितना उनका हक या हिस्सा उनका बनता है। तो ऐसा अगर ना किया जाए, उनको उचित पारिश्रमिक दिया जाए, तो भी निर्धनता की समस्या को काफ़ी हद तक हल किया जा सकता है। इसी तरह हम देखते हैं कि कृषि में सुधार करके भी निर्धनता की समस्या को हल किया जा सकता है। कृषि में सुधार यानी कि हमने देखा कि भारतीय जो कृषि है वो पूरी की पूरी अगर मानसून पर निर्भर है, अच्छे खाद अच्छे बीज का प्रयोग अगर नहीं कर पा रहे हैं तो वास्तव में जो अपेक्षित उत्पादन होता है वो प्राप्त नहीं हो पाता है और ये सारी दशाएं ऐसी बनती है जो निर्धनता की ओर उन्हें ले जाती हैं। अगर कृषि के स्तर को सुधार लिया जाए, अच्छे खाद अच्छे बीज का प्रयोग करने के लिए प्रेरित किया जाए, सुविधाएं मुहैया कराई जाएं, सिंचाई के लिए सिर्फ मानसून पर निर्भर ना रहा जाए बल्कि सिंचाई के लिए अतिरिक्त सुविधा भी उनको प्रदान की जाए, ऐसे बहुत से काम हैं जो कृषि के क्षेत्र में किए जा सकते हैं कृषि की समस्या को हल करने के लिए। तो ये एक बहुत बड़ा उपाय होगा कि निर्धनता को समस्या कि जिसके द्वारा निर्धनता की समस्या को हल किया जा सकेगा।
यहाँ पर स्वास्थ्य में सुधार और स्वास्थ्यगत सेवाओं का विस्तार भी एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु होगा। सभी व्यक्तियों को अगर वो अपने स्वास्थ्य के प्रति सजग रहेंगे तो वो अपने कार्य के घंटे बढ़ा सकते हैं। जैसे हम कहते हैं कि एक स्वस्थ शरीर में एक स्वस्थ मस्तिष्क रहता है तो वो काम को काफ़ी अच्छे से कर पाते हैं। जो अकार्यकुशलता है वो कार्यकुशलता में बदल जाती है। कई बार स्वास्थ्यगत कारणों से भी ऐसा होता है कि कुशल श्रमिक तो होते हैं, लेकिन स्वास्थ्यगत कारणों से वो कुशलतम कुशलतापूर्वक कार्य को नहीं कर पाते हैं। दूसरी बात, अगर देश में स्वास्थ्य सुविधाएँ अच्छी हैं तो भी एक बहुत बड़ा यहाँ पर प्रभाव पड़ेगा कि निर्धनता को समझ की समस्या को इससे दूर किया जा सकेगा। जनसंख्या नियंत्रण बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है। जैसे हमने पहले भी जाना कि जनसंख्या एक बहुत बड़ा कारण बनती है निर्धनता को लाने का, तो कहीं ना कहीं सबसे जो महत्वपूर्ण कार्य है वो ये किया जाना चाहिए कि किसी न किसी उपाय के द्वारा, चाहे सरकार करे या आम जनता करे, लेकिन जनसंख्या पर नियंत्रण लगाना बहुत ज़रूरी है ताकि निर्धनता के स्तर को कम किया जा सके। इसी तरह हम एक बिंदु ये भी देखते हैं कि कई बार शराबखोरी, मद्यपान, ये सारी जो अनैतिक चीज़ें हैं, ये ऐसी चीज़ें हैं जिनके कारण एक आय वर्ग ऐसा रह जाता है जिनकी आजीविका तो अच्छी है, आय तो अच्छी है, लेकिन वो अपनी आय का एक बड़ा हिस्सा इन सब कुरीतियों पर व्यय कर देता है, नशे पर व्यय कर देता है और वो अपने परिवार को उनका अधिकार या जितना उनको दिया जाना चाहिए, जितनी उनकी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति की जानी चाहिए, वो नहीं कर पाता है। तो सरकार द्वारा भी मद्यपान निषेध के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाए जाने चाहिए। ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण कार्य होगा निर्धनता मुक्ति की दिशा में। साथ ही हम यहाँ पर एक बिंदु ये भी देखते हैं कि बैंकिंग और साख की सुविधाएँ जिन देशों में अच्छी होती हैं वहाँ पर लोग बहुत आसानी से ऋण ले सकते हैं या बहुत आसानी से पूंजी निर्माण कर सकते हैं और उन क्षेत्रों में, उन देशों में कहा जा सकता है कि रोजगार के जो अवसर होते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं। तो बैंकिंग और साख की सुविधा को विकसित करके भी निर्धनता को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। साथ ही हम देखते हैं कि मूल्य वृद्धि पर नियंत्रण लगाना चाहिए। हालाँकि जनसंख्या वृद्धि के साथ साथ मूल्य वृद्धि होती है, लेकिन कहीं ना कहीं जो एक उद्योगपति वर्ग है, पूंजीपति वर्ग है, जो उत्पादक वर्ग है, वो अनुचित लाभ प्राप्त करने के लिए वस्तुओं के उत्पादन के बाद, लाभ प्राप्त करने के बाद भी उनका मूल्य इतना अधिक बढ़ाकर बेचता है कि जनता के पहुंच से वो दूर हो जाती है। तो सरकार को मूल्य वृद्धि के क्षेत्र में भी नियंत्रण स्थापित करने का प्रयास करना चाहिए। ये भी एक महत्वपूर्ण साधन होगा निर्धनता को दूर करने का।
अब क्योंकि गरीबी भारत के लिए एक बहुत बड़ी समस्या बन गई थी और गरीबी के लिए जो हमने कारण देखे उसके लिए हमने बहुत सारे सुझाव भी देखे, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं इस क्षेत्र पे कुछ व्यापक कार्य करने की ज़रूरत थी। तो गरीबी को दूर करने के लिए बहुत से कार्यक्रम चलाए गए। आइए देखते हैं कौन-कौन से कार्यक्रम भारत सरकार के द्वारा चलाए गए। गरीबी उन्मूलन के लिए सबसे पहला जो कार्यक्रम चलाया गया वो था एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम, जिसे IRDP integrated rural development project के नाम से भी जाना गया। इसको अगर हम कुछ बिंदुओं के आधार पर देखें तो इसकी विशेषताओं को हम और अच्छे से समझ सकेंगे। जैसे हमने देखा कि आईआरडीपी का जो स्वरूप निर्धारित किया गया, वास्तव में उसमें उन सभी कार्यों को शामिल किया गया जिसके द्वारा रूरल यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी की जो समस्या थी उसको दूर करने के लिए कुछ व्यापक कदम उठाए गए। साथ ही इसमें यह भी देखा गया कि हालांकि ये कार्यक्रम 1978-79 से देश के 2300 विकास खंडों में प्रारंभ हुआ, लेकिन देखते ही देखते 2 अक्टूबर 1980 तक ये पूरे देश में इसको लागू किया जा चुका था, क्योंकि गरीबी की जो समस्या थी वो कुछ क्षेत्रों तक ही सीमित नहीं थी, बल्कि पूरे भारत के लिए एक समस्या बन गई थी। यहाँ पर जब गरीबी उन्मूलन के लिए कुछ कार्यक्रम बनाए गए तो उसके अंतर्गत गरीब समुदायों की सहायता, सीमांत कृषक, कृषि व गैर कृषि श्रमिक, ग्रामीण कारीगर, अनुसूचित जाति जनजाति, सभी तरह के लोगों को जो ग्रामीण क्षेत्र, ग्रामीण परिवेश से कहीं ना कहीं बिलोंग करते थे, उनको रोजगार प्रदान करने का कार्य किया गया और ये प्रयास किया गया कि कैसे भी उनकी एक आय सुनिश्चित की जा सके जिससे कम से कम वो अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को संतुष्ट कर सकें। दूसरा जो कार्यक्रम चलाया गया गरीबी उन्मूलन के लिए वो था निम्नतम आवश्यकता कार्यक्रम। पंचवर्षीय योजनाएं जब शुरू हुई तो पंचवर्षीय योजना के पहले ही ये जो न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम था पहले से ही प्रारंभ किया जा चुका था। इसके मुख्य उद्देश्यों पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि इसका मुख्य उद्देश्य सभी क्षेत्र के लोगों के रहन-सहन और आय के स्तर को सुधारना था। यहाँ पर ग्रामीण या शहरी इस तरह का विभाजन नहीं किया गया, बल्कि पूरे देश में जो गरीबी थी, जो बेरोजगारी थी, उसको ध्यान में रखते हुए इसके अंतर्गत कार्यक्रमों का निर्माण किया गया।
साथ ही सबसे इसकी जो इसका महत्वपूर्ण उद्देश्य, अगर ओवरऑल हम सबको इकट्ठा करके बोले कि इसका उद्देश्य क्या था, तो इसका एक महत्वपूर्ण उद्देश्य बस यही था कि जो आधारभूत जो आवश्यकताएं हैं, जिनके हम कह सकते हैं कि मूलभूत जो आवश्यकताएं हैं रोटी, कपड़ा और मकान की, यानी जीवन जीने की न्यूनतम आवश्यकता कम से कम देश के सभी वर्गों की पूरी हो सके, इस उद्देश्य के साथ न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम प्रारंभ किया गया। तीसरे योजना की अगर हम बात करें तो तीसरी योजना चलाई गई नेहरू रोजगार योजना। नेहरू रोजगार योजना भी मुख्यतः ग्रामीण क्षेत्र के लिए थी और इसका मुख्य उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्र में जो बेरोजगारी है, जो गरीबी है, उसको दूर करना था। ये नेहरू रोजगार योजना जो थी वो 28 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी से प्रारंभ की गई और लगभग 2100 करोड़ रुपए का प्रावधान था इस पूरी योजना के लिए। साथ ही इसके बारे में हम ये भी देख सकते हैं कि इसमें जो भी खर्च आता है इस योजना के लिए उसका 80 प्रतिशत जो भाग है वो केंद्र सरकार देगी, केंद्र सरकार वहन करेगी और बाकी जो 20 प्रतिशत है वो वह राज्य सरकार के द्वारा किया जाएगा, ऐसा निर्धारित किया गया था। नेहरू रोजगार योजना के अंतर्गत जो प्रत्येक ग्राम पंचायत है उनको प्रतिवर्ष उनके क्षेत्रफल के आधार पर या जैसी उनकी उनके जो कार्य हैं, जो विकास कार्य हैं, उनके आधार पर लगभग अस्सी हजार से एक लाख रुपए तक उन ग्राम पंचायतों को देने की योजनाएं बनाई गई ताकि वो अपने अपने ग्राम पंचायत क्षेत्रों का विकास कर सकें, रोजगार प्रदान कर सके लोगों को और गरीबी उन्मूलन के लिए पर्याप्त कार्य कर सकें। आ, साथ ही एक विशेष बात जो है इस योजना की वो ये थी कि यहाँ पर रोजगार की जो बात आती है उसमें लगभग 30 प्रतिशत स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित कर दिया गया। अगली जो योजना थी वो थी लघु और कुटीर उद्योग योजना। अब क्योंकि लघु और कुटीर उद्योग ऐसे थे जिनमें पूंजी बहुत कम लगती थी और सरकार लगातार इन योजनाओं को प्रोत्साहित कर रही थी, इन उद्योगों को प्रोत्साहित कर रही थी, क्योंकि ये ऐसे उद्योग थे जो कम पूंजी के आधार पर स्थापित किए जा सकते थे और क्षेत्रीय विकास के लिए बहुत ज़रूरी थे। जिस क्षेत्र में ये स्थापित होते थे उस क्षेत्र के आसपास के लोगों को उन उद्योगों के माध्यम से रोजगार मिल पाता था, यानी कि उनके आय का एक एक स्रोत बन पाता था और आजीविका के द्वारा ये कह सकते हैं कि अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम हो पा रहे थे। तो लघु और कुटीर उद्योगों के विकास के लिए भी कुछ योजनाओं का निर्माण किया गया।
साथ में रोजगार बीमा योजना भी चलाई गई। इस योजना के हम कुछ बिंदुओं को देखें तो हम देखते हैं कि उन्नीस सौ चौरानवे में ये योजना लागू की गई और इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो ये था कि 100 दिन का अकुशल शारीरिक श्रम जो ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं उन सभी को उपलब्ध कराया जा सके। इसके साथ ही जो अगली योजना चलाई गई वो थी प्रधानमंत्री रोजगार योजना। इसमें जो शिक्षित बेरोजगार युवा थे उनके लिए कुछ कदम उठाए गए, कुछ प्रयास किया गया कि उन शिक्षित बेरोजगारों को कुछ इस तरह के रोजगार प्रदान किए जाए कि वो अपनी न्यूनतम आय प्राप्त कर सकें और अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकें। अगली जो योजना चलाई गई उसे 20 सूत्री आर्थिक कार्यक्रम के अंतर्गत माना गया। इसके अंतर्गत 20 ऐसे पॉइंट्स थे, 20 ऐसे बिंदु थे जिनके लिए कुछ रूपरेखा तैयार की गई और जिनके आधार पर कार्यक्रम बनाए गए। आइए देखते हैं वो कौन-कौन से 20 सूत्र थे।
बीस सूत्रीय आर्थिक कार्यक्रम के अंतर्गत देश की जनता को निर्धनता के बंधन से मुक्त कराने के लिए 20 सूत्रीय आर्थिक कार्यक्रम सन उन्नीस सौ बयासी से शुरू हुआ। इस कार्यक्रम के 20 सूत्र हैं। पहला, सिंचाई क्षमता में वृद्धि। दूसरा, दालों तथा तिलहन के उत्पादन में वृद्धि। तीसरा, एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम तथा राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार कार्यक्रमों का विस्तार। चौथा, भूमि की अधिकतम सीमा का निर्धारण। पांचवा, कृषि श्रमिकों की न्यूनतम मजदूरी। छठवां, बंधुआ मजदूरों का पुनर्वास। सातवां, अनुसूचित जाति तथा जनजातियों के कार्यक्रमों का विकास। आठवां, गाँव में पीने के पानी की व्यवस्था। नौवां, ग्रामीण क्षेत्रों में मकानों की व्यवस्था। दसवां, गंदी बस्तियों का सुधार। ग्यारहवां, बिजली की क्षमता का विकास। बारहवां, वनों तथा गोबर गैस का विकास। तेरहवां, परिवार नियोजन। चौदह, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों की स्थापना। पंद्रह, महिलाओं और बच्चों के लिए कल्याण। सोलह, छह से चौदह वर्ष के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा। सत्रह, उचित कीमत की दुकानों तथा सार्वजनिक वितरण प्रणाली का विकास। अठारह, सरल औद्योगिक नीति। उन्नीसवां, काले धन की रोकथाम और बीसवां, सार्वजनिक उद्योगों का कुशल प्रबंधन।
इसके साथ साथ अगली जो योजना चलाई गई वो थी राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम। इस पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में ये राष्ट्रीय सामाजिक कार्यक्रम संबंधी योजना चलाई गई और इसका जो उद्देश्य था वो था निर्धन परिवारों को सहायता प्रदान करना।
इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना, राष्ट्रीय परिवार लाभ योजना, राष्ट्रीय मातृत्व लाभ योजना, इस तरह की योजनाएँ चलाई गई। राष्ट्रीय मातृत्व लाभ योजना की जब हम बात करते हैं तो ये एक ऐसी योजना थी जिसका सारा का सारा व्यय केंद्र सरकार द्वारा वहन किया जाता रहा। साथ ही एक योजना जो चलाई गई वो थी स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना। इस योजना के कुछ मुख्य बिंदु थे, जैसे कि इसका प्रारंभ 1 दिसंबर उन्नीस को किया गया और इसमें जो मुख्य इसका उद्देश्य था वह वो था शहरी बेरोजगारों को रोजगार प्रदान करना। अब इसमें जो रोजगार प्रदान संबंधी करने संबंधी योजनाएँ थी उनके अंतर्गत दो तरह की योजनाओं का निर्माण किया गया। सबसे पहले इसमें शहरी स्वरोजगार कार्यक्रम के चलाया गया और दूसरा शहरी वेतन रोजगार कार्यक्रम चलाया गया। तो स्वरोजगार के अंतर्गत लोगों को जो शहर के जो युवा वर्ग थे उनको कुछ दक्षता हासिल करने के लिए, कुछ कार्य कुशलता हासिल करने के लिए कुछ प्रशिक्षण प्रशिक्षण कार्यक्रमों का आयोजन किया गया, जिससे कि वो प्रशिक्षित होकर फिर खुद का कुछ रोजगार, खुद का कुछ व्यवसाय वो स्थापित कर सकें। और साथ में वेतन रोजगार कार्यक्रम के अंतर्गत उनको कुछ ऐसे कार्य दिए गए रोजगार के आधार पर जिनसे उनको एक निश्चित वेतन प्राप्त हो सके और वो अपनी जो मूलभूत आवश्यकताएँ हैं उनकी पूर्ति करते रहें। इस इन योजनाओं के व्यय की अगर हम बात करें तो 75 प्रतिशत जो व्यय इन पर किए गए वो केंद्र सरकार के द्वारा किए गए और 25 प्रतिशत जो भाग था वो राज्य सरकार का था। अगली जो योजना थी ग्राम समृद्धि योजना। अब जैसे कि नाम से स्पष्ट है, गांवों के लिए विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों के विकास के लिए इस योजना का निर्माण किया गया। और साथ ही एक इसकी मुख्य बात यह है कि हमने इसके पहले जो देखा था जवाहर रोजगार योजना, तो जवाहर रोजगार योजना का ही एक संशोधित रूप था। दूसरे शब्दों में हम यह कह सकते हैं कि जवाहर रोजगार योजना में जो कमियां रह गई थी उनका सुधार करते हुए फिर से उसी योजना को ग्राम समृद्धि योजना में तब्दील कर दिया गया। और इस योजना में भी प्रयास किया गया कि युवाओं के लिए रोजगार के अवसर ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाए जा सकें। साथ ही अगर हम व्यय की बात करें तो यहाँ पर केंद्र या राज्य सरकार जो भी व्यय करती थी वो जो उनके पंचायत होते थे अलग-अलग पंचायतों में, उनके पंचायत के माध्यम से इन योजनाओं पर व्यय किए जाते रहे।
तो आपने देखा कि निर्धनता किस प्रकार एक बहुत बड़ी समस्या के रूप में देश के सामने उभरी। स्वतंत्रता के ठीक बाद की अगर हम बात करें तो प्रारंभ के अध्यायों में भी हमने देखा, क्योंकि उस समय देश के औद्योगिक विकास की स्थिति भी काफ़ी ख़राब थी। देश की जो 75 प्रतिशत आबादी थी वो कृषि पे निर्भर थी और कृषि की स्थिति और कृषि के क्षेत्र में जो सुविधाएँ थी वो भी बहुत अच्छी नहीं थी। तो दोनों ही क्षेत्रों से कुल मिलाकर यही एक समस्या उत्पन्न हो रही थी जो कि गरीबी की समस्या थी। गरीबी की समस्या के लिए हमने देखे कि सरकार ने किस तरह गरीबी की समस्या के उन्मूलन के लिए बहुत सारी योजनाएँ चलाई। हालाँकि पूरी तरीके से हमने इस पे काबू नहीं पाया है, पूरी तरीके से गरीबी को समाप्त नहीं किया जा चुका है, लेकिन फिर भी आ, साल दर साल हमेशा ये प्रयास किया जाता रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोज़गार प्रदान कर सकें और उनके आय के स्तर को ऊंचा उठा सकें और मूलभूत आवश्यकताएं सभी के लिए सुनिश्चित की जा सकें।